उन्हाले के मौसम में हम आम खाते हैं, उसके बाद में हम गुठलियों को बाड़ी हो या तो आँगन में फेंक देते हैं और पौधा बड़ा होने लगता है। फिर ऐसे पौधे फलते नहीं, फिर हम बोलते कि इस पर तो आम फल ही नहीं रहे। तो इसलिए आपको क्या करना है, जैसे आपको बताया कि उन्हाले के दिनों में हम गुठली फेंक दी और ऐसे पौधे बड़े हो चुके, दो साल का हो, तीन साल का हो या पाँच साल का हो, तो ऐसे पौधे पर कलम करना हो तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए। आपको प्लेलिस्ट में छाल कलम बड़े पौधे पर करने के लिए और छोटे पौधे हैं तो उन पर आप वी ग्राफ्टिंग किस तरह करना चाहिए, इसके वीडियोज़ आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो जैसे ही ये पौधा देखिए आप, इस पर हमने कलम कर ली है, तो यहाँ भी ऐसी गुठली से ही ग्रो हुआ पौधा है। आपको कलम की लकड़ी जो चुन के लाना है तो आप, आपको आपके आसपास में बगीचे होंगे या तो किसी के यहाँ आपको पता है कि इन्होंने इनके यहाँ कोई अच्छी वैरायटी का पौधा है, तो वहाँ से आप कलम की लकड़ी किस तरह चुनना चाहिए उसके वीडियोस भी है। आप कलम की लकड़ी चुन के लाइए और आप घर पर कलम करिए, तो आपके यहाँ भी वहाँ वेराइटी डेवलप होंगी और एक से दो साल बाद आपके यहाँ भी फ्रूटिंग होंगी। यहाँ देखिए पौधा जिस पर हमने फ्रूटिंग नहीं हो रही थी, इस वजह से हमने इस पर कलम किया, तो अब इस पर फ्रूटिंग आएंगी एक से दो साल बाद। इस तरीके से आप अपना मन पसंदीदा आम की वेराइटी अपने घर पे ग्राफ्टिंग कर सकते हैं।